डॉक्टर बनने का एक सपना था, जज्बा था, इसलिए इलेवेंथ क्लास में बायो लिया। ट्वेल्थ क्लास में जब आया तो उसके साथ साथ नीट का भी एग्जाम दिया। नीट का एग्जाम में मेरा एवरेज से भी कम मार्क्स आया, इसलिए मैंने ड्रॉप आउट ले लिया। ड्रॉप आउट में मैंने अच्छे से प्रिपरेशन की, फिर भी नीट में एवरेज से कम मार्क्स आया। सेकेंड ड्रॉप आउट लिया, थर्ड ड्रॉप आउट लिया, इस तरह से चार साल ड्रॉप आउट ले चुके हैं। ये कहानी और सच्चाई कई ऐसे बच्चों की है जो आज दो बार, तीन बार, चार बार तक ड्रॉप आउट ले चुके हैं, फिर भी उनको एमबीबीएस की गवर्नमेंट सीट नहीं मिलती है क्योंकि उसकी कट ऑफ बहुत ज़्यादा होती है। क्या आपको पता है कि कट ऑफ इतनी आखिर क्यों ज़्यादा होती है? क्योंकि सरकार जो है वो नाकाम है कॉलेजेस बनाने में, हॉस्पिटल्स बनाने में। आज जितनी सीट अवेलेबल रहेगी एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में, उसके अनुसार ही कट ऑफ निकलता है। तो सरकार अगर ज़्यादा कॉलेजेस बनाएंगे तो कट ऑफ जो है एक ऑप्टिमम मार्क्स तक रहेगी और ज़्यादा बच्चों को सीट मिलेंगे जो आज मेहनत करके अच्छा मार्क्स ला रहे हैं। आप सोचिए 510 मार्क्स भी लाने वाले बच्चों को आज एमबीबीएस गवर्नमेंट सीट नहीं मिल रही है। कई ऐसे बच्चे हैं जो आज कोटा में तैयारी कर रहे हैं, उन्होंने दो बार तीन बार ड्रॉप ले चुके हैं और उनके पेरेंट्स भी उनको सपोर्ट नहीं करते हैं, यहाँ तक कि वो लास्ट में सुसाइड तक कर लेते हैं। आपने न्यूज़ में देखा होगा कई बच्चे कोटा में सुसाइड कर रहे हैं। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको डीमोटिवेट नहीं करना चाहता कि आपको फिर से ड्रॉप आउट नहीं लेना चाहिए, लेकिन यह सच्चाई से आपको जरूर वाकिफ होना चाहिए कि अगर आपने दो बार तीन बार ड्रॉप आउट ले लिया है और आपको एमबीबीएस गवर्नमेंट सीट के लिए जितनी मार्क्स रिक्वायर्ड होती है उतनी मार्क्स नहीं आ रही है, तो आप उस फील्ड को छोड़ दीजिए। आप नीट का प्रिपरेशन मत कीजिए, उसके पीछे मत भागिए। बहुत सारा प्रोफेशन है, कई ऐसे प्रोफेशन है जहां पे आप टॉप कर सकते हैं, आप बहुत ऊंचाई तक जा सकते हैं, बहुत अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। एक ही चीज के पीछे भागने की जरूरत नहीं है। हर एक बच्चे में उसके अंदर एक अच्छी काबिलियत होती है, उसको पहचानने की जरूरत है। लेकिन ये नहीं होना चाहिए कि बस मेडिकल ही है तो मेडिकल ही है, पेरेंट्स के प्रेशर में आके मेडिकल प्रोफेशन में ही मुझे जाना है। अब दूसरी चीज़ ये है कि अगर मैंने दो बार ड्रॉप आउट लिया है, मेरा एवरेज मार्क्स है और मैं नीट क्वालिफाइड स्टूडेंट हूँ, तो क्या मुझे B H M S, B A M S, B D S, veterinary और फिजियोथेरेपी जो भी ये कोर्सेज हैं करना चाहिए? तो इसका जवाब है, अगर आपको इंटरेस्ट है कि मेडिकल फील्ड में मुझे कुछ करना है तो आप ज़रूर आ सकते हैं, आपका स्वागत है। ऐसा नहीं है कि आप अगर एमबीबीएस करेंगे तभी एक अच्छा डॉक्टर बन सकते हैं, तभी आप पेशेंट को ट्रीट कर सकते हैं, तभी आप ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। अगर आपने बीएमएस किया है आयुर्वेद में, अगर आप एक टॉप डॉक्टर हैं, आपका प्रैक्टिस बहुत अच्छा है, तो आप महीने का तीन से चार लाख आराम से कमा सकते हैं। अगर आपने होम्योपैथी किया है, होम्योपैथी में आपका एक्सपीरियंस इतना अच्छा है कि आप टॉप डॉक्टर बनते हैं, तो वहाँ भी आप सक्सेस हो सकते हैं। फिजियोथेरेपी के कई ऐसे डॉक्टर्स हैं जो आज अच्छा खासा अर्निंग कर रहे हैं। यहाँ तक कि वेटरिनरी में बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं जिनको आज गवर्नमेंट जॉब दे चुकी है और वे कई पशुओं का इलाज कर रहे हैं।
तो आपको अगर डॉक्टर बनना ही है, आपने दो तीन बार ड्रॉप ले लिया है, अब आपको लग रहा है कि अब मेरा मार्क्स जो है एमबीबीएस का गवर्नमेंट सीट के कट ऑफ इतना नहीं आ पाएगा, उतना मैं नहीं कर सकता हूँ, आपकी लर्निंग कैपेसिटी उतनी ही है, तो आप इन सभी फील्ड को चूज कर सकते हैं। कोई भी फील्ड छोटा नहीं होता है, अपने दिमाग से इस बात को निकाल दीजिए। हर फील्ड का एक महत्व होता है। अगर आप उस फील्ड के राजा हैं तो फिर वो फील्ड आपके लिए पैसा ही पैसा है। अगर आप सेवा करना चाहते हैं तो मेडिकल फील्ड के कोई भी प्रोफेशन में आ सकते हैं, आप आयुर्वेद में आ सकते हैं, होम्योपैथी में आ सकते हैं, यूनानी में आ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि डीमोटिवेट हो करके और पूरा फील्ड को ही छोड़ दिया। अगर आपका सपना ही है तो फील्ड को छोड़ना क्यों? लेकिन अगर आपका सपना नहीं है, प्रेशर में आकर के, पेरेंट्स के प्रेशर में आकर के बार बार नीट का एग्जाम लिखे जा रहे हैं, लिखे जा रहे हैं, हर बार एवरेज मार्क्स आता है, एमबीबीएस गवर्नमेंट सीट की कट ऑफ मार्क्स तक पहुंच ही नहीं पाते हैं आप, तो आप अपने लाइफ का सबसे जो इम्पोर्टेंट समय होता है उसको बर्बाद कर रहे हैं। अगर उस समय को आपने किसी और फील्ड में लगाया तो आप आराम से सक्सेसफुल हो सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आपका मार्क्स एवरेज आ रहा है या फिर आपका मार्क्स उतना नहीं आ पा रहा है कि आपको गवर्नमेंट सीट मिल जाए, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको इंटरेस्ट है कि मेडिकल फील्ड में आना है तो आप BAMS चूज कर सकते हैं। अगर आपका इतना मार्क्स आया है कि आपको BAMS गवर्नमेंट सीट मिल जाए तो आपके लिए ये बहुत बड़ा तोहफा है। 500 प्लस मार्क्स अगर आपका आया है तो आराम से एक बेस्ट आयुर्वेदिक कॉलेज में आपका एडमिशन हो सकता है। 450 प्लस मार्क्स आया है तो आपके स्टेट कोटा के थ्रू आपको BAMS के गवर्नमेंट कॉलेज में सीट मिल सकती है। लेकिन अगर आप यही सोच रहे हैं कि बार बार मैं एग्जाम दूंगा, एमबीबीएस चाहिए, एमबीबीएस चाहिए, तो भूल जाइए। मैं आपको यहाँ पे डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, एक सच्चाई से आपको वाकिफ करा रहा हूँ। और दूसरी चीज़ ये होती है कि जो बच्चे अभी ट्वेल्थ का एग्जाम दे रहे हैं वो ये भी सोचते हैं कि मैं सिर्फ ट्वेल्थ के साथ ही नीट का एग्जाम दूंगा और अगर इस बार नहीं हुआ तो मैं छोड़ दूंगा। ऐसे कई ऐसे बच्चे होते हैं। ऐसी थोड़ी 16 लाख 18 लाख बच्चे नीट का एग्जाम दे रहे हैं और हर साल जो ये संख्या है एग्जाम में बैठने का बच्चों का, अपीयर होने का, ये बढ़ते ही जाएगी, ये कम होने वाली नहीं है और कंपटीशन भी बढ़ती जाएगी। सरकार अगर कॉलेज में सीट नहीं बढ़ाएगी, सरकार नए नए हॉस्पिटल नहीं खोलेगी, तो एमबीबीएस गवर्नमेंट सीट का जो कट ऑफ है वो आसमान को छुएगा। 600 नंबर भी लाने वाले बच्चों को सीट नहीं मिलेगी। तो मेहनत अगर आप करना चाहते हैं, आपके अंदर ये जज्बा है कि मेरा इस बार 480 मार्क्स आया है और आगे चल के मैं आराम से 500, 550 ला दूंगा, तो ज़रूर ड्रॉप आउट लीजिए, तैयारी कीजिए और नीट को फाड़ दीजिए, एमबीबीएस सीट पूरा निकाल लीजिए। लेकिन अगर वो जज्बा ही नहीं है, अगर आप में लर्निंग कैपेसिटी ही नहीं है, डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर लर्निंग कैपेसिटी नहीं है, आपको उतना समझ में नहीं आ रहा है, तो उसमें समय व्यर्थ करने से कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए आप आयुष कोर्सेज भी चूज कर सकते हैं। अगर सच में आपको यह महसूस हो रहा है कि इस बार मैं नीट को क्रैक कर दूंगा तो ड्रॉप जरूर लीजिए, अगर नहीं हो रहा है तो ड्रॉप मत लीजिए। अगर यह वीडियो की जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।